हरिओम, आप लोगों का Maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है coreldraw में टी और एस का लोगो डिज़ाइन कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए क्या है, अभी टेक्स्ट टूल में आता हूँ मैं, इधर क्लिक करता हूँ। अभी देखो इधर क्या है, कैप्स लॉक को ऑन किया है मैंने। अभी इधर क्या है, टी और एस टाइप कर लेता हूँ। सो अभी इसका जो फॉन्ट का जो स्टाइल है इसको चेंज करता हूँ मैं। अभी देखो इस फॉन्ट को चेंज किया मैंने। अभी इसको क्या है, थोड़ा बोल्ड भी कर लेता हूँ। सो इतना करने के बाद अभी इसको एक साइज देता हूँ मैं। समझो अभी इसको एक 200 दिया मैंने। सो इसको थोड़ा बड़ा करने के बाद अभी इसको क्या है, कंट्रोल के प्रेस करता हूँ। कंट्रोल के प्रेस करने से देखो ये ब्रेक हुआ है। अभी इस एस को सेलेक्ट रखते हुए इसका जो फॉन्ट साइज है इसको 150 करता हूँ। सो अभी ये सिलेक्टेड है, शिफ्ट के साथ इसको भी सिलेक्ट करके ई और सी करो आप, तो ये सेंटर में आ गया। अभी इन दोनों को सिलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, इसका फिल रिमूव करता हूँ। यानी इधर क्रॉस मार्क में आके आपको लेफ्ट क्लिक करना है, तो ये फिल रिमूव हो गया। टेक्स्ट को क्या रहता है, आउटलाइन नहीं रहता है, तो इधर ब्लैक में आके माउस राइट क्लिक करता हूँ तो सेट आउटलाइन कलर बोलता हूँ, तो ये देखो अभी एक आउटलाइन आ गया। सो अभी इसमें देखो यहाँ पे थोड़ा गैप को थोड़ा एडजस्ट करता हूँ। एक बार डिसलेक्ट करके एस को सिलेक्ट करो आप, सिलेक्ट करके इसको क्या है थोड़ा राइट साइड में लाया मैंने। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इन दोनों को सेलेक्ट करता हूँ। कंट्रोल जी करो आप, तो एक ग्रुप हुआ है। अभी देखो इसमें क्या है, कुछ कलर्स को मुझे फिल करना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इंटरेक्टिव फिल टूल में आता हूँ। इधर क्या है, स्मार्ट फिल करके है, इसको क्लिक करता हूँ। यहाँ पे क्लिक किया मैंने तो देखो भी ऐसे कलर फिल हो रहा है। यहाँ पे भी ऐसे क्लिक कर लेता हूँ तो ये कलर फिल हुआ है। सो अभी मैं क्या करता हूँ, ऐसे आप ड्रैग करो, ये ब्लैक जो टॉप में जो पोर्शन है वो सिलेक्ट हुआ है। अभी क्या है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए यहाँ से यहाँ तक लेता हूँ, तो टोटल ब्लैक क्या है सिलेक्ट हुआ है। अभी इन सबको क्या है वेल्ड करता हूँ मैं। वेल्ड करने से देखो ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। अभी अभी इसको क्या है एक साइन कलर देता हूँ मैं। अभी देखो इसमें क्या है, फिर से इधर इंटरेक्टिव फिल टूल में आता हूँ, इधर क्या है स्मार्ट फिल है, इधर क्लिक करता हूँ मैं तो फिर से ऐसे फिल हो रहा है। अभी इन सबको सिलेक्ट करता हूँ मैं, सबको ऐसे सिलेक्ट करके जो ब्लैक पोर्शन है उतना ही सिलेक्ट किया मैंने। अभी इसको एक शेड देता हूँ। सो अभी इसमें मुझे क्या करना है, इन तीनों पोर्शन को सिलेक्ट करना है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए। अभी वेल्ड करता हूँ तो ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया अभी। सो इसमें मुझे क्या करना है, थोड़ा शैडोज क्रिएट करना है, यानी थ्री जैसा दिखना चाहिए। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर फ्री हैंड टूल लेके एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, यहाँ से यहाँ तक लाइन ड्रॉ किया मैंने। अभी इसी तरह क्या है, यहाँ से यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ करता हूँ मैं। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर स्मार्ट फिल लेता हूँ, फिर से स्मार्ट फिल लेके इधर क्लिक करता हूँ तो ये ब्लैक कलर ऐसे फिल हो रहा है। अभी इन लाइंस को क्या है आपको डिलीट करना है, जो लाइन हमने ड्रॉ किया था इसको डिलीट करता हूँ मैं। तो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसको सिलेक्ट रखते हुए ट्रांसपेरेंसी टूल लेता हूँ, लेके ऐसे ड्रैग करो आप, विथ एंगल मैं ड्रैग कर रहा हूँ। सो इसको ऐसे अंदर की तरफ लेता हूँ तो देखो अभी ऐसे इसका शेडो इसके ऊपर है वैसा लग रहा है अभी। अभी देखो इसी तरह इस पोर्शन को क्लिक करता हूँ मैं, क्लिक करके ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग करो आप। अभी इसको देखो एक 45 डिग्री एंगल ऐसे ले रहा हूँ मैं। सो इसको और थोड़ा ऐसे पीछे लेता हूँ, इसको थोड़ा डिस्टेंस कम कर लेता हूँ ऐसे। सो चाहे तो आप इस पॉइंट से भी ऐसे एंगल आप चेंज कर सकते हैं। सो ये समझ में आ रहा है आपको। इसी तरह क्या है, इसको एक बार क्लिक करो आप, क्लिक करके ऐसे ड्रैग करना है आपको। सो अभी इसको भी थोड़ा ऐसे अंदर की तरफ लेता हूँ कि इसका डिस्टेंस थोड़ा कम करता हूँ मैं। सो चाहे तो आप इसको एंगल कम ज़्यादा कर सकते हैं, एंगल को आप चेंज कर सकते हैं। सो ये समझ में आ गया आपको। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इस पोर्शन में आता हूँ, इसको एक बार क्लिक करना है, क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ मैं। सो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इसको और थोड़ा ऐसे अंदर की तरफ लेता हूँ। सो इस तरह एंगल आप बना सकते हैं, चाहे तो इस पॉइंट को भी ऐसे मूवमेंट करके एंगल आप चेंज कर सकते हैं। अभी देखो क्या है, फिर से इधर स्मार्ट फिल में आता हूँ, आके इस पोर्शन को इधर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे भी क्लिक करो आप। अभी इधर भी क्या है, आपको ट्रांसपेरेंसी लेके इसे ड्रैग करना है। सो देखो अभी ये इसका शेडो जैसा ऐसा लग रहा है आपको। सो इसी तरह क्या है, इस पोर्शन में भी आता हूँ, इधर भी क्या है ऐसे ड्रैग करना है आपको, इसको थोड़ा ऐसे अंदर की तरफ लेता हूँ मैं। सो कंट्रोल को होल्ड करके आप करेंगे तो स्ट्रेट में आता है। सो आपको जैसा आपको चाहिए डिस्टेंस सेट कर सकते हैं आप। अभी इन सबको सेलेक्ट करके आउटलाइन को रिमूव करता हूँ। सो देखो भी ये क्या है, एक टी और एस का एक लोगो बन गया। इस तरह क्या है, नंबर ऑफ लोगोज आप क्रिएट कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।